हेलो माय लवली किड्स कैसे हो आप सब? तो मुझे पता है आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर ट्वेल्व इंग्लिश में। उसमें हम क्या सीखेंगे? ए अ एंड ए एन तो चलिए देखते हैं इस वर्कशीट में हमें क्या करना है। आपको अपना नाम लिखना है क्लास लिखना है और आज की डेट लगानी है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इस वर्कशीट में हमें क्या करना है। Write the names of the pictures with A A N in the correct columns यानी कि यहाँ पे आपको दो कॉलम्स दिए गए हैं। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने एक लिखा हुआ है और यहाँ पे आपको कुछ पिक्चर्स दिए हैं। तो उन पिक्चर्स को आपको यहाँ कॉलम में उनके हिसाब से कहाँ ए लगता है और कहाँ ए एन लगता है। उस हिसाब से आपको क्या करना है? आपको उनके नाम यहाँ पे ए एन करके लिखने हैं या ए करके लिखने हैं। तो पहले मैं आपको समझाती हूँ कि आपको क्या करना है। देखिए, यहाँ पे मैंने कुछ बनाया हुआ है। यहाँ पे मैंने अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं, लेकिन अल्फ़ाबेट्स के बारे में हम बाद में बात करके हम जो पढ़ने वाले हैं वो है ए ए एन। यहाँ पे द मैंने लिखा हुआ है, लेकिन अभी हम उसके बारे में नहीं पढ़ेंगे, तो मैंने उसे यहाँ पे क्रॉस किया हुआ है। उसे बोलते हैं द आर्टिकल्स. इसे क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं आर्टिकल्स। अब आर्टिकल्स किसे कहते हैं? तो आर्टिकल्स यानी कि हमारे अल्फ़ाबेट्स अल्फ़ाबेट्स हमारे कितने हैं, यानी कि हमारे एबीसीडी में लेटर्स कितने होते हैं वो मुझे बताइए सबसे पहले। तो वो होते हैं ट्वेंटी सिक्स होते हैं ना, ए टू जेड में कितने होते हैं अल्फ़ाबेट? Twenty six. ओके स्टूडेंट्स, तो उसमें से हम दो पार्ट में उसे लेते हैं। ये कौन सा पार्ट है? वॉवल्स। वॉवल्स तो आप पढ़ ही चुके हैं। तो वॉवल्स कौन कौन से हैं? ए ई आई ओ यू. ये क्या है? वॉवल साउंड। क्या है? वॉवल साउंड। और ये है कॉन्सोनेंट साउंड, यानी कि हमारे अल्फ़ाबेट कितने हैं? ट्वेंटी सिक्स। अगर ट्वेंटी सिक्स में से हम फाइव माइनस करते हैं तो हमारे पास बचते हैं ट्वेंटी वन। कितने बचते हैं? Twenty one. तो बाकी के ये फाइव निकाल के जो हमारे पास अल्फ़ाबेट यानी कि लेटर्स बचते हैं उसे हम कहते हैं कॉन्सोनेंट। जैसे कि B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. ये सारे जो साउंड होते हैं वो कौन सा साउंड कहलाता है? कॉन्सोनेंट साउंड। और ये फाइव है ए ई आई ओ यू, इसे हम कहते हैं वॉवल्स। क्या कहते हैं? वॉवल्स। तब आपको पता चल गया होगा कि वॉवल्स किसे कहते हैं और कॉन्सोनेंट किसे कहते हैं। अब आप देखिए आपको क्या करना है इसमें। ए, ए कहाँ यूज होता है? ए तो ऑलरेडी वॉवल्स है, हाँ।
ऐसा बोल सकते हैं? ए ए बॉय तो ए हमने यहाँ पे क्यों यूज़ किया? तो हम उसे करेंगे साउंड के हिसाब से। मतलब इसका साउंड क्या है? बी बी का बॉय का ब। क्या हुआ? ब। तो हम यहाँ पे क्या लगाएँगे? अ बॉय। इसका साउंड क्या आएगा? अ आएगा। क्या आएगा? अ आएगा। तो अ बॉय। वैसे ही अगर यहाँ पे मैंने लिखा है एंड तो यहाँ पे मैंने एंड ए एन एंड तो मैंने यहाँ ए एन क्यों लगाया है? आपको पता है ए एन मैंने क्यों लगाया है? क्योंकि ये जो है वो क्या है? वॉवल्स है। इसका साउंड क्या होता है? ए is a vowels यहाँ पे हमने देखा है ना, अब देखिए, यहाँ पे क्या है? ए कहाँ पे आता है? वॉवल्स में आता है। और बी कहाँ पे आता है? कॉन्सोनेंट में। तो जो वॉवल्स है हाँ जिसके हमें इसमें सिंपल फाइंड करना है आपको, जहाँ पे भी वॉवल्स आते हैं, उसके आगे आपको ए एन लगाना है। और जिसके साउंड में आपको जो भी स्पेलिंग यहाँ पे लिखा है B O Y boy boy लिखा है तो यहाँ पे फ़र्स्ट जो लेटर है, वो क्या वॉवल्स है? नहीं, वो है कॉन्सोनेंट तो उसके आगे लगाएँगे ए आपको इजी रीत एक ही बताती हूँ, जहाँ पर भी वॉवल्स आते हैं, वहाँ पे आपको लगाना है ए एन और जहाँ पे फ़र्स्ट लेटर में वॉवल्स नहीं है, वहाँ पे लगाएँगे सिर्फ़ ए ओके स्टूडेंट्स तो अब आपको क्या करना है? अब आपको पता चल गया होगा तो आपको यहाँ पे देखिए पिक्चर्स दिए गए हैं। यहाँ पे मैंने, यहाँ पे दो तो मैंने यहाँ लिख दिए हैं, एक बॉय का और ये एंड तो बाकी के जो आपको फोर पिक्चर्स है वो आपको फाइंड करने हैं और आपको लिखना है वो कहाँ पे आएँगे, ए में आएँगे या ए एन में आएँगे। तो अब आपको पता चल गया होगा, फिर से एक बार रिवाइज करती हूँ। जो फ़र्स्ट वर्ड होता है स्पेलिंग का, यानी कि अल्फ़ाबेट होता है, यानी फ़र्स्ट लेटर होता है, वो क्या है? वो वॉवल्स है या कॉन्सोनेंट है? अगर वो वॉवल्स है तो आएगा ए एन, अगर वो कॉन्सोनेंट है तो सिर्फ़ आएगा ए। तो ये बात ज़रूर याद रखिएगा स्टूडेंट। और आपको ये वर्कशीट नंबर ट्वेल्व मुझे फिनिश करके इसके पिक लेके मुझे सेंड करने होंगे। Thank you.